नमस्कार सभी केंद्रीय कर्मचारी, राज्य कर्मचारी, pension भोगी, भूतपूर्व जवानों का स्वागत है आप सभी का अपने भरोसेमंद यूट्यूब चैनल में। इस वक्त की बहुत बड़ी अपडेट निकलकर सामने आई है। देश भर के केंद्रीय कर्मचारी pension धारकों के लिए बड़ी अपडेट, बड़ी खबर, जानेंगे सभी खबरों को विस्तार से। सबसे पहले आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए अपनी तरफ से, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमारी मेहनत का फल होता है। साथ ही चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो नीचे ब्लैक कलर के बटन को दबाकर आपसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले, क्योंकि यहीं पर आपको ऑथेंटिकेशन के साथ विश्वसनीय सूत्रों के आधार पर हर जानकारी प्रोवाइड की जाती है, चाहे वो कर्मचारी, pension धारक या फिर भूतपूर्व जवानों से जुड़ी क्यों ना हो। तो चलिए बिना देर किए जान लेते हैं सभी खबरों को विस्तार से। बड़ी खबर की बात करें तो केंद्र सरकार के pension भोगियों के लिए बड़ी खुशखबरी निकलकर सामने आई है। अगले महीने एरियर की राशि आपके खाते में पहुंचाई जाएगी। हालांकि केंद्र सरकार जनवरी महीने में O R O P two arrear की चौथी किस्त को लेकर बड़ा ऐलान जनवरी महीने में करेगी, तो जनवरी महीने की pension के साथ ही आपको O R O P two arrear की चौथी किस्त के एरियर का भुगतान भी करके दिया जाएगा। ऐसे में तीन किस्तों का भुगतान पहले ही किया जा चुका है, अब चौथी किस्त का भुगतान भी जनवरी महीने में कर दिया जाएगा pension धारकों को, डिफेंस pension भोगियों को। चलिए अगली बड़ी अपडेट की ओर चले तो केंद्र सरकार के कर्मचारी pension धारकों के लिए बड़ी अपडेट निकलकर सामने आई है। केंद्र सरकार ने बैंकों को निर्देश दिया है और साथ ही फटकार लगाई है, कहा है कि पेंशनर का डाटा बिना पेंशनर की अनुमति के थर्ड पार्टी के साथ शेयर ना करे, अन्यथा pension भोगी को आर्थिक नुकसान उठाना पड़ सकता है। भविष्य में चलकर वो थर्ड पार्टी के साथ डाटा शेयर कर दिया जाता है तो उसके बाद अनावश्यक रूप से कॉल्स जाना शुरू हो जाते हैं pension भोगी के पास। ऐसे में pension भोगी की निजता का हनन होता है, pension भोगी काफी परेशान हो जाते हैं इसे लेकर कि हमने तो नंबर भी कहीं नहीं दिया, उसके बाद भी हमारे पास अचानक से कॉल कहाँ से आने शुरू हो गए इंश्योरेंस कंपनी के और लोन ऐप्स के माध्यम से। तो यहाँ पर आपको बैंकों को ध्यान रखने की आवश्यकता है कि बिना पेंशनर की अनुमति के थर्ड पार्टी के साथ डाटा शेयर नहीं होना चाहिए, अन्यथा आपके ऊपर कार्रवाई की जा सकती है। बैंकों को फटकार भी लगाई है इसको लेकर। चलिए अगली बड़ी अपडेट की ओर चले तो केंद्र सरकार ने बैंकों को कहा है कि pension भोगी की pension का भुगतान जैसे ही वो रिटायरमेंट लेकर आता है तो पहले ही महीने से कर देना है। देखने में आ रहा है कि पाँच छह महीने का वक्त लग जाता है पहली pension भुगतान करने में बैंकों को। दरअसल बैंकों का साफ तौर पर pension मंत्रालय और केंद्र सरकार से कहना है कि जब हमारे पास मैनुअल पीपीओ की कॉपी पहुंचेगी तभी तो हम pension का भुगतान pension भोगी के खाते में क्रेडिट करेंगे। लेकिन सरकार ने कहा है कि आपको मैनुअल पीपीओ की इंतजार करने की आवश्यकता नहीं है, जैसे ही आपको इलेक्ट्रॉनिक पीपीओ की कॉपी प्राप्त होती है पहले ही महीने से पेंशनर के खाते में pension क्रेडिट कर देनी है, उसका ज्यादा इंतजार नहीं करना है, अन्यथा pension भोगी को आर्थिक नुकसान उठाना पड़ता है, क्योंकि उसके पास मात्र एक ही साधन होता है आय का, वो है pension, और pension ही पाँच छह महीने की देरी से पहुंचेगी तो वो अपनी आजीविका कैसे चला पाएगा। इसी को ध्यान में रखते हुए पहले ही महीने से pension उसके खाते में क्रेडिट करनी है इलेक्ट्रॉनिक पीपीओ के आधार पर। चलिए अगली बड़ी अपडेट की ओर चले तो इन दिनों देखने में आ रहा है कि पेंशनर के मोबाइल पर स्पर्श की ओर से मैसेज भेजा जा रहा है कि आपकी pension को स्पर्श में माइग्रेट किया जा रहा है। ऐसे में जो pension भोगी स्पर्श से अनजान है वे काफी घबराए हुए हैं।
उनके मन में सवाल है कि हमारी pension स्पर्श में क्यों माइग्रेट की जा रही है, आखिरकार स्पर्श है क्या? तो आपको यहाँ पर बताते चले कि जो pension भोगी अभी तक बैंकों के माध्यम से pension प्राप्त कर रहे हैं, उनकी pension को स्पर्श विभाग ने अपना अंतिम निर्णय लेते हुए उनको भी स्पर्श में माइग्रेट करने का ठान लिया है। अब केंद्र सरकार के ऐसे pension भोगी जो अभी तक बैंकों से pension ले रहे थे, उनको भी स्पर्श में इस साल माइग्रेट कर दिया जाएगा। उसी के तहत इनको मैसेज भेजा गया है। लेकिन पेंशनर को यहाँ पर घबराने की आवश्यकता नहीं है, ये आपकी सुविधा के लिए है। पहले की तरह ही आपकी pension आपके बैंक अकाउंट में आती रहेगी। बस अंतर इतना हुआ है कि पहले बैंकों द्वारा आपकी pension को आपके विभाग के पास से मंगवाया जाया करता था, लेकिन अब आपका विभाग जो कि स्पर्श होगा उसके माध्यम से आपकी pension पूरी कैलकुलेट की जाएगी वहीं पर और वहीं से आपकी बैंक में क्रेडिट करके दी जाएगी। तो यहाँ पर आपके ऊपर कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है, बल्कि आपको सुविधा और मिलेगी। ऑनलाइन माध्यम से आप इस पर से कई सुविधा प्राप्त कर सकते हैं। चलिए अगली बड़ी अपडेट की ओर चले तो केंद्र सरकार के pension भोगियों के लिए बड़ी अपडेट है। दिसंबर महीने की pension को लेकर बड़ी अपडेट निकलकर सामने आई है। दिसंबर महीने की pension रुक सकती है। दरअसल स्पर्श विभाग ने बड़ा अपडेट जारी किया है। कहा है कि जिन pension भोगियों का लाइफ सर्टिफिकेट अभी तक स्पर्श पर अपडेट नहीं हो पाया उन्हें दिसंबर की pension तो हो सकता है मिल जाए, लेकिन जनवरी से उनकी pension रुक जाएगी। ऐसे में pension धारकों को दोबारा से लाइफ सर्टिफिकेट भरना होगा। कई बार देखा गया है कि कई बार pension भोगी लाइफ सर्टिफिकेट बैंकों के माध्यम से जमा कर देते हैं, लेकिन स्पर्श पर अपडेट नहीं हो पाता है। तो आप भी अपना स्पर्श पोर्टल लॉगिन करके एक बार देख ले कि आपका लाइफ सर्टिफिकेट अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है और ड्यू डेट कब की दिखा रहा है। ऐसे में pension धारक को चेक करना आवश्यक है, अन्यथा आपको भी जनवरी महीने से pension का रुकावट देखने को मिल सकता है। चलिए अगली बड़ी अपडेट की ओर चले तो केंद्र सरकार के pension भोगियों के लिए बड़ी अपडेट निकलकर सामने आई है। pension मंत्रालय ने सभी pension भोगियों से आग्रह किया है कि आप अपने पीपीओ में डिटेल्स को चेक करें, वेरीफाई से क्रॉस चेक करें कि उसमें आपका नाम, आपका सरनेम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, वाइफ का नाम, वाइफ का सरनेम, वाइफ की डेट ऑफ बर्थ और नॉमिनेशन ऐड है कि नहीं है। यदि कोई डाटा मिसमैच मिलता है आधार कार्ड से और आपके पीपीओ में, तो अपने विभाग के पास आकर उसे सुधरवा लें, अन्यथा बाद में फैमिली pension चालू करने में फैमिली पेंशनर को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और विभाग को भी काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। चलिए अगली बड़ी अपडेट की बात करें तो केंद्र सरकार ने pension भोगियों को बड़ा तोहफा दिया है। दरअसल ऐसे pension भोगी जो सीनियर सिटीजन pension भोगी हैं, अब उन्हें सालाना तीन लाख रुपए की आय पर कोई भी टैक्स नहीं चुकाना होगा। आपको मालूम होना चाहिए कि सीनियर सिटीजन pension भोगी वे pension भोगी होते हैं जिनकी आयु साठ से वर्ष से लेकर अस्सी वर्ष के बीच में होती है। वहीं केंद्र सरकार ने सुपर सीनियर सिटीजन pension भोगियों को भी बड़ा तोहफा जारी किया है। सुपर सीनियर सिटीजन pension भोगी को अब सालाना पांच लाख रुपए की आय पर कोई भी टैक्स नहीं चुकाना होगा। केंद्र सरकार ने इसके regarding आदेश जारी कर दिए हैं। आपको मालूम होना चाहिए कि सुपर सीनियर सिटीजन pension भोगी वे pension भोगी होते हैं जिनकी आयु अस्सी वर्ष से अधिक होती है। चलिए अगली बड़ी अपडेट की ओर चले तो आरबीआई ने नया सर्कुलर जारी किया और बैंकों को कहा है कि pension भुगतान में देरी न करें, अन्यथा आपके ऊपर आठ परसेंट पेनल्टी के तौर पर ब्याज का भुगतान करना पड़ेगा pension के साथ। दरअसल देखने में आता है कि बैंकों द्वारा जो pension का भुगतान सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस तारीख को कर दिया जाना चाहिए, वो अगले महीने की सात, आठ, नौ, दस तारीख को किया जाता है। ऐसे में pension प्राप्त करने वाले को pension आठ से दस दिन की देरी से मिलती है, जिसके चलते उसे आर्थिक नुकसान उठाना पड़ता है। कई बार पेंशनर की ईएमआई कटनी होती है एक दो तारीख को, लेकिन वो pension देरी के चलते काफी दिक्कत हो जाती है। ऐसे में आरबीआई के नए सर्कुलर से अब pension भुगतान समय से हो पाएगा। बैंकों को कहा गया है कि यदि pension भुगतान में देरी की गई तो आपको आठ परसेंट पेनल्टी के तौर पर pension के साथ ब्याज का भुगतान करना होगा।
चलिए अगली बड़ी अपडेट की ओर चले तो केंद्र सरकार के कर्मचारी pension धारकों के लिए नए साल पर मिलेंगे एक साथ कई बड़े तोहफे। केंद्रीय कर्मचारी pension धारकों के लिए एक जनवरी 2024 से बदल जाएगा महंगाई भत्ता और महंगाई राहत। अभी जो आपको छियालीस फीसदी का भुगतान किया जा रहा है वो जुलाई 2023 से दिसंबर 2023 के लिए एप्लीकेबल है। अब एक जनवरी 2024 से नया महंगाई भत्ता और महंगाई राहत लागू होगा। अब सवाल है कि केंद्रीय कर्मचारी pension धारकों को एक जनवरी 2024 से कितना महंगाई भत्ता और महंगाई राहत का भुगतान करके दिया जाएगा। अभी तक के आए आंकड़ों के मुताबिक माना जा रहा है कि केंद्रीय कर्मचारी pension धारकों के लिए महंगाई भत्ता महंगाई राहत इक्यावन फीसदी हो जाएगा और इसी के तहत आपको salary pension का भुगतान भविष्य में करके दिया जाएगा। दरअसल केंद्रीय कर्मचारी pension धारकों के लिए जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर महीने के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आंकड़े जारी हुए हैं, जिसके बाद केंद्रीय कर्मचारी pension धारकों के लिए महंगाई भत्ता महंगाई राहत मौजूदा छियालीस फीसदी से बढ़ते हुए तीन पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत अधिक होकर उनचास पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत पर विराजमान हो चुका है। वहीं अभी नवंबर दिसंबर का डाटा शेष है, जिसके बाद आंकड़ों में यही फ्लो बना रहता है तो महंगाई भत्ता पांच फीसदी उछाल के साथ इक्यावन प्रतिशत प्रभावी होगा। हालांकि अभी तक इसमें दो महीने का डाटा आना शेष है, जिसके बाद ही क्लेरिफिकेशन मिल पाएगा। महंगाई भत्ता इक्यावन फीसदी होगा या फिर बावन फीसदी होगा या फिर पचास फीसदी तक ही सीमित रह जाएगा। तो अभी तक के उम्मीदों के मुताबिक केंद्रीय कर्मचारी pension धारकों के लिए इक्यावन फीसदी होना तय है। वहीं अगली बड़ी अपडेट की ओर चले तो केंद्र सरकार के कर्मचारी pension धारकों को नए साल पर मिल सकता है छब्बीस जनवरी के मन से केंद्र सरकार की ओर से अठारहवां एरियर ऐलान का बड़ा तोहफा। दरअसल कर्मचारी संगठन, pension भोगी संगठन सरकार को चौतरफा घेर चुके हैं अठारहवां एरियर की मांग को लेकर, और राष्ट्रव्यापी आंदोलन की चेतावनी भी केंद्र सरकार को साफ शब्दों में जारी कर दी गई है और कहा गया है कि सरकार अठारहवां एरियर पर दोहरा चरित्र ना अपनाए, अठारहवां एरियर को लेकर ऐलान करे। जब देश की अर्थव्यवस्था गड़बड़ाई थी तब तो अठारहवां एरियर को रोक लिया गया था। अब देश की अर्थव्यवस्था सुदृढ़ हो चुकी है, जीएसटी में रिकॉर्ड तोड़ कलेक्शन किया जा रहा है, साथ ही सरकारी खजाना भरा हुआ है। ऐसे में केंद्र सरकार को अठारहवां एरियर को बिना विलंब के ऐलान कर देना चाहिए भुगतान का। अगर ऐलान करती है केंद्र सरकार तो इसके चलते कर्मचारी pension धारकों के खाते में दो से ढाई लाख रुपए का भुगतान जल्द देखने को मिल सकता है। कर्मचारी pension धारकों को उम्मीद है कि लोकसभा चुनाव के दबाव के चलते ऐलान होना स्वाभाविक है। मिलते हैं आगामी अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।